अलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल लेनो शुरेवंशी तो अभी देखिए हमने इसे फोरेड कर रहे हैं इनकी हमें अच्छे से फोरेड करनी हैं इस तरह से हमने इनकी जो फ्रेडिंग बनाई हैं सिर्फ और सिर्फ हम इनकी आज बताएंगे इस वीडियो में कि हमने इनके केवल एक्स्ट्रावाल निकालने होते हों किस तरीक से निकालने होते हैं क्योंकि एक्स्ट्रावाल निकालने में प्रॉब्लम आ जाती है एक्सट्रावाल के साथ साथ ऐसा होता है कि कभी कभी जादा यह एक्स्ता निकल जाते हैं तो फिर वो धिंस पतली तुम हो जाती है यहम इनकाल रहे हैं सिर्फ देने हैं तो इसलिए आप देख सकते हूं मैं आपको जूंग करके दिखा रही हूं मैं यहां से तिर्चा दागा लेना है मैंने आपको कई बार बताया है यह चीज हमें हमेशे यहां Sé तिरच्छा धागा जस तरह से मैं ले रही हूँ आप इस तरह से तिरच्छा धागा लोगे तो फिर आपके पॉइंट में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, पॉइंट से थ्रेडिंग करने में कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी अभी इनके हमें एक्स्ट्रवाल, अभी हम सेफ ले रहे हैं इनके अच्छे से, देखी फ्रंट्स, आपको अच्छे से समझ में आये मैंने इस तरीके से, आपको एक्स्ट्रवाल की ही वीडियो बनाई, अभी यहां से एक्स्ट्रवाल इनके धे गए हैं, तो अच्छे से हमे निकालना है इन्हें पतली नहीं चाहिए थी अब इनकी आप सेफ देख सकते हो एक त्रिडिंग इनकी क्लियर है अब हमें दूसरी त्रिडिंग बना रहे हैं ये भी हम पहले देखो उपर से इनकी क्लीन करेंगे जो एक्स्ट्रा वाल हैं वही निकालेंगे क्योंकि इनकी सिर्फ एक्स्ट्रा वाल निकल वाने थे त्रिडिंग नहीं आ रही थी ज्यादा इनकी तो अभी हम उपर से भी इस तरह से तिर्शा धागा लेंगे तो फ्रेंट्स इसमें ध्यान रखने वाली बात है कि जो राइट हैंड वाली थ्रेडिंग है उसे हम आगे क से भना रही हैँ थ्रेडिंग को इस तरह से हमें पीछे से ही बनानी है यह वाली ध्रेडिंग लेट जोगोर यह आगे से अच्छे से नहीं बन पाती है अभी आप देखो यह धागा तिर्चा करेंगे हम इसे इसतरह से अभी फ्रेंट्स धागा टूट गया था था तो इनके जो एक-एक बाल है वो मैं आपको जूम करके दिखा रही हूं ताके आपको अच्छे से अच्छा समझ में आए देखी फ्रंट्स इनकी हमें सेफ ही निकाल नहीं थी बस ज्यादा एक्स्ट्रवाल नहीं जाएं इस तर ऐसी बस इसमें ये हैं लेफ्ट वाली थ्रेडिंग में हम पीछे से बनाएंगे और राइट वाली थ्रेडिंग को हम आगे होके बनाएंगे ये अब हमें बीच के बार लेने हैं इस तर ऐसे हमें बीच में ऐसे थ्रेडिंग को क्लीन करना है अच्छे से इस तरह से हमें point से धियान रखना होता है कि ज़्यादा extra बाल नहीं निकल जान इस तरह से हमें इसमें भी तिर्चा करके दागा इस तरह से Sizor type से अभी हमें देखो Sizor से इनके जो बाल एक्स्ट्रा उपर निकल रहे थे वह हमने सीजर से कट कर रहे हैं ऐसे इस तरह ऐसी अब आप इनका फाइनल लुप देखें भी तुरी बहुत देखें हैं यह भी कट कर दिये हैं तो फ्रेंट्स ये था इनका फाइनल लुक आप देख सकते हो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करें थेंक यू फ्रेंट्स